बहुत सारे लोग बर्बाद हो चुके हैं, बहुत सारे लोग बर्बाद होने वाले हैं, बहुत सारे लोग आज के दिन पे रो रहे हैं और बहुत सारे लोग रोने वाले हैं। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं? क्योंकि अभी कुछ दिन पहले मुझे इंस्टाग्राम पर किसी क्रिएटर भाई ने मैसेज किया, वो एक नई रिक्वेस्ट थी, पहले से नॉन नहीं थे मेरे। उनके चैनल पर 1 लाख से ज़्यादा सब्सक्राइबर थे, लेकिन उनको अवार्ड नहीं मिल रहा था। जब उनका मैंने चैनल देखा, अच्छे से सब कुछ देखा, तो हमें क्या पता चला कि उन्होंने AI content use किया हुआ है, टोटल AI content. दोस्तों आज से 5-7 महीने पहले मैंने एक वीडियो अपलोड किया था, उसमें मैंने AI के बारे में कुछ बातें एक्सप्लेन की हुई थी, लेकिन बहुत सारे लोगों ने उस चीज़ को इग्नोर कर दिया। अब आगे आपका टाइम वेस्ट ना हो, आपकी सालों की मेहनत वेस्ट ना हो, तो इसलिए आज मैं ये वीडियो लेकर आ चुका हूं। दोस्तों AI के बारे में YouTube का क्या कहना है कि आप AI को यूज कर सकते हैं अपनी वीडियोस को क्रिएटिव बनाने के लिए, ठीक है। अब बहुत सारे बिगिनर क्या करते हैं कि जो लॉन्ग वीडियोस होती हैं उनमें वो AI का यूज करते हैं, मतलब कि टोटल वीडियो AI से क्रिएट करवाते हैं लॉन्ग वीडियो, ठीक है। YouTube पे काफी सारी वीडियोस में बताया भी जाता है कि आप AI का यूज कर कर इस तरीके से लॉन्ग वीडियोस बना सकते हैं 2 मिनट में, 5 मिनट में, ठीक है। लेकिन उस चीज को वो एक्सप्लेन अच्छे से नहीं करते, क्योंकि देखो अगर हम AI का यूज करते हैं तो उसमें हमें अपनी खुद की वैल्यू ऐड करनी पड़ती है, ठीक है। अब वैल्यू का मतलब ये नहीं कि आपने एडिटिंग कर दिया, कॉपीराइट फ्री क्लिप यूज कर दिए, बैकग्राउंड म्यूजिक यूज कर दिया, ये वैल्यू नहीं। वैल्यू आपको अपना वॉइस ओवर या आपको अपना फेस रिएक्शन, इन दोनों में से कुछ ना कुछ आपका होना चाहिए। आप AI का यूज कीजिए, वीडियोस बनाएं, कुछ भी करें, लेकिन आपका खुद का वॉइस ओवर होना चाहिए, ठीक है। वीडियो में कहीं ना कहीं आपका ओरिजिनल वॉइस होना चाहिए। आप AI का यूज कीजिए तो आपका चैनल मोनेटाइज भी होगा। आने वाले टाइम में जब आपका 1 लाख सब्सक्राइबर हो जाएगा आपको अवार्ड भी मिलेगा, सब कुछ होगा। लेकिन अगर आप अपना वैल्यू ऐड नहीं करोगे, ऐसे ही आप चैट जीपीटी का यूज कर कर साथ में AI video बनाकर आप उसको अपलोड करोगे तो आपका चैनल आगे जाकर मोनेटाइज नहीं होगा। बहुत सारे चैनल ऐसे मोनेटाइज अभी हैं आज के टाइम पर जिन्होंने टोटल AI content use किया है, लेकिन वो कभी भी डीमोनेटाइज हो जाएंगे, ये मेरी गारंटी है, ठीक है। तो आपके साथ ऐसा ना हो, आपका टाइम वेस्ट ना हो, तो इसलिए अगर आपको AI character use करने हैं वीडियोस बनाने के लिए तो उसमें आपका खुद का वैल्यू होना चाहिए, ठीक है। वैल्यू आप ऐड करोगे तो ही आपका चैनल मोनेटाइज होगा, आगे जाकर आपको अवार्ड्स भी मिलेंगे, ठीक है। इस बात को आप हमेशा याद रखना जो मैंने अभी आपको बताया है, ठीक है। AI use कीजिए, करेक्टर यूज कीजिए, वीडियो बनाइए, लॉन्ग वीडियो बनाइए, लेकिन उसमें कहीं ना कहीं आप अपना वैल्यू ऐड कीजिए, ठीक है। उम्मीद करता हूं कि आप समझ गए हैं कि कैसे आपको AI features use करने हैं, कैसे नहीं करने हैं, क्या आपको दिक्कत आ सकती है, कैसे आपको नहीं आएगी, ये सब कुछ आप समझ गए होंगे अगर आपने इस वीडियो को ध्यान से देखा होगा।
समझा होगा। तो आज का वीडियो यहीं पे एंड करते हैं। अगर आपके माइंड में ai related कोई भी डाउट्स हैं तो वो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मिलेंगे फिर किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much.